मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम की जानकारी आप जानना चाहते हैं हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। चलिए जानते हैं देश भर के मौसम का हाल।
लखनऊ के आसमान रहेंगे बादल, मौसम में नरमी के आसार, हो सकती है बूंदाबांदी। यूपी का मौसम बदलाव के दौर से गुजर रहा है। प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बादलों की आवाजाही देखी गई। होली के दिन से ही मौसम में बदलाव जारी है। मौसम विभाग के अनुसार दिन और रात के पहले की तुलना में गर्म होने लगे हैं। लखनऊ में आगामी चार से पाँच दिन बादलों का आना जाना लगा रहेगा। बीच बीच में बूंदाबांदी की संभावना भी जताई जा रही है, जिससे तापमान में एक बार फिर से गिरावट देखी जा सकती है। आंचलिक मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया, ईरान के ऊपर तैयार पश्चिमी विक्षोभ पड़ोसी देश अफगानिस्तान, पाकिस्तान और पंजाब के रास्ते यूपी तक पहुंच चुका है। ऐसे में प्रदेश के दक्षिणी जिलों में बूंदाबांदी और बारिश के आसार हैं। वहीं 16 और 17 मार्च को तेज हवाओं के साथ बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान में बताया है कि अगले हफ्ते अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस पार कर सकता है। राजस्थान, बिहार, गुजरात और महाराष्ट्र समेत देश के कई राज्य सूरज की तपिश से बेहाल हैं। 17 मार्च से पहले ही गर्मी तेवर दिखा रही है। बढ़ते तापमान और गर्मी के बीच मौसम को लेकर अच्छी खबर आई है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट ने राजस्थान, बिहार, गुजरात, दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में बूंदाबांदी और हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। स्काईमेट के मुताबिक बिहार में भी 18 मार्च 2023 से मौसम बदलेगा। राज्य के दक्षिणी भाग और उत्तर पश्चिमी भागों में एक दो स्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। ताज़ा मौसम की बात करें तो राज्य में अधिकतम तापमान में अगले तीन दिन कोई खास बदलाव आने की संभावना नहीं है। वहीं मध्य प्रदेश में भी 17 मार्च तक तेज हवाओं के साथ बारिश और ओलावृष्टि देखने को मिलेगी। स्काईमेट ने पश्चिमी हिमालय, उत्तर राजस्थान के कुछ हिस्सों, पंजाब, हरियाणा और दक्षिणी पश्चिमी उत्तर प्रदेश ने आज यानी कि 17 मार्च को छिटपुट बारिश की गतिविधियां शुरू होने की संभावना जताई है। वहीं सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश और केरल में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है, जबकि उत्तर पश्चिमी मध्य भारत में दिन का तापमान और बढ़ सकता है। कोंकण के कुछ हिस्सों में लू की स्थिति बनी रह सकती है। पश्चिमी राजस्थान, गुजरात, विदर्भ, तेलंगाना, ओडिशा, केरल, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में जबरदस्त गर्मी की शुरुआत हो गई है। इन इलाकों में अधिकतम तापमान 36 से 38 डिग्री के बीच बना हुआ है। वहीं दिल्ली, पंजाब, चंडीगढ़ की बात करें तो उत्तर भारत के राज्यों में अधिकतम तापमान 30 से 33 डिग्री के बीच बना हुआ है। मौसम विभाग आईएमडी की माने तो आने वाले अगले दो दिनों में तापमान में कोई खास बदलाव नहीं दर्ज किया जाएगा। हालांकि इस गर्मी के बीच मौसम विभाग ने कुछ राज्य में बारिश की भी बात कही है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।